फाइंड कर लिया था। हमारे जो एस्पेक्ट हैं इसमें आ, कि position of centre of mass, position of centre of mass वो फाइंड कर लिया। R C M, R C M is equal to M one R one, M one R one plus M two R two up to M N R N divided by M one plus M two plus M N. इसको जो है डिफरेंशिएट कर देते हैं। इसको अगर हम डिफरेंशिएट कर देंगे D R C M by D T, D R C M by D T क्या हो जाएगा ये, ये इस पे फिर से डिफरेंशिएट करेंगे तो ये तो स्केलर है अभी, इसको हम ऐसे लिख लेंगे D R one by D T plus M two into D R two by D T up to M N D R N by D T divided by M one plus M two plus M N. ठीक है, D R C M by D T is what? D R C M by D T is the rate of change of position of position कि आर पोजीशन वेक्टर किस रेट से चेंज हो रहा है। D R C M is what? Rate of change of position. Position के चेंज होने की रेट को ही क्या बोलते हैं हम? वेलोसिटी बोलते हैं। तो ये हो जाएगा V C M, V C M is equal to, ये क्या होगा, पार्टिकल वन की पोजीशन वेक्टर कैसे चेंज हो रही है तो उसको बोलेंगे we one. तो ये होगा हमारा M one V one plus M two V two up to M N R N. Same type का जो है सेम बेकार इक्वेशन, we को आर से रिप्लेस कर देना है, कुछ खास नहीं है, बिल्कुल एकदम याद रखना भी बहुत आसान है। एम एन आर एन, तो ये हो जाएगी velocity of centre of mass. ये जो है velocity of centre of, velocity of centre of mass, velocity of centre of mass. अगर ऐसे ही चाहें तो इसको जो है डिफरेंशिएट करने से हमें एक्सेलरेशन भी मिल जाएगा। डिफरेंशिएट करेंगे तो एक्सेलरेशन मिल जाएगा। फिर से differentiating both side, differentiating both side, अगर दोनों साइड को हम डिफरेंशिएट कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, D V C M by D T, rate of change of velocity of centre of mass, वो क्या हो जाएगा, acceleration of centre of mass. तो ये हो जाएगा एक्सेलरेशन, तो ये होगा acceleration of centre of mass is equal to M one A one plus M two A two up to M N A N divided by M one plus M two plus M three up to M N.
एक्सेलरेशन।
तो ऐसा होगा, ऐसी वेलोसिटी और ऐसा एक्सेलरेशन हम फाइंड कर सकते हैं अगर इंडिविजुअली हमें एक्सेलरेशन इसका पता हो। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे फॉर एग्जांपल ऐसा दिया हुआ है कि आ, कोई भी पार्टिकल है, क्वेश्चन ऐसा है कि एक्स वाई एक्सिस के अलोंग यहाँ पे ये टू के जी का पार्टिकल है और ये वन के जी है, टू जो टू के जी है वो फाइव मीटर पर सेकेंड से जा रहा है एक्स एक्सिस के अलोंग, और यहाँ पे वन के जी जो है वो वाई एक्सिस के अलोंग जा रहा है। हम्म, आ, ये है टेन मीटर पर सेकेंड से जा रहा है। तो find the velocity of centre of mass and its direction. Find, find velocity of centre of mass and its direction. Its direction, इसकी जो है डायरेक्शन भी बतानी है। तो डायरेक्शन वही होती है जो वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है। पार्टिकल किधर मूव करता है, वेलोसिटी के डायरेक्शन में कि एक्सेलरेशन के डायरेक्शन में? वेलोसिटी के डायरेक्शन में। जिधर वेलोसिटी होगी उधर ही वो उस इंस्टेंट पे मूव कर रहा है। वेलोसिटी किधर, वेलोसिटी किधर होती है?
Yes sir.
पाथ के टेंजेंशियल डायरेक्शन में। उस मोमेंट पे जो भी पाथ का टेंजेंट होगा वही वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी। तो VCM and its direction, तो VCM के लिए बहुत ही खतरनाक फार्मूला अप्लाई कर देना है, m1 v1 plus m2 v2। अब v1 v2 जो है वो ध्यान रहे कि ये वेक्टर्स हैं। v1 v2 क्या है? ये वेक्टर्स हैं, तो वेक्टर फॉर्म में लिखना होगा। तो वेक्टर फॉर्म में जो है बहुत पहले हमने पढ़ा था, ये x और y है, तो इसके अलोंग वेक्टर्स क्या होते हैं? वेलोसिटी वेक्टर को हम लिखेंगे फाइव आई कैप और टेन,
Five I cap and ten J cap.
हम्म,
सर ये दो अलग अलग पार्टिकल्स है।
हाँ अलग पार्टिकल्स हैं बिल्कुल। तो m one two into five I cap, five I cap plus m two, m two is what, m two है one into ten J cap, vector के साथ बिल्कुल पुट करना है, divided by m one plus m two, m one plus m two हो जाएगा थ्री।
Ten One J.
तो what is velocity of centre of mass? Velocity of centre of mass is equal to ten by three I cap plus J cap. ये हो गया हमारा वेलोसिटी वेक्टर। अब ये वेक्टर किस डायरेक्शन में है? तो वही जैसे कि जो कंपोनेंट फॉर्म से ज्योग्राफिकल ज्योमेट्रिकल फॉर्म बताया था कंपोनेंट वाइज, कि एक जो है कंपोनेंट पॉजिटिव में है, ये टेन बाई थ्री है, वाई कंपोनेंट भी क्या है, वाई कंपोनेंट भी टेन बाई थ्री है, तो ये कितना हो जाएगा tan थीटा, थीटा कितना आ जाएगा वन, तो tan theta आ जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री।
हाँ हाँ,
मतलब इसका Centre of mass particle दोनों इधर जा रहे हैं, पार्टिकल से कोई मतलब नहीं है, सेंटर ऑफ मास अपने हिसाब से जा रहा है इधर फोर्टी फाइव डिग्री पे।
हाँ sir.
कि पूरे सिस्टम जो है इसका सेंटर ऑफ मास इस वेलोसिटी से, what is the magnitude of centre, velocity of centre of mass, magnitude जो है वीसीएम का मैग्नीट्यूड हो जाएगा ten root two by three metre per second.
Ten root two three. Yes sir.
ठीक है, या याद करो जब वेक्टर स्टार्ट हुआ था तो टेंशन में आ जाते होगे, आ, आई कैप जे कैप देखते ही जो है बुखार हो जाता होगा।
Yes sir. हाँ सर, हाँ सर।
वेक्टर बचपन के दिनों को याद करो, आज जो है आई कैप जे कैप देखते ही बता रहे हो, है ना।
No sir. Yes
तो ऐसे ही जो है, ऐसे ही टाइम के साथ सब चेंज हो जाता है, बस लगे रहना होता है। तो वेक्टर सुनते ही, वेक्टर सुनते ही बुखार हो गया होगा पहली क्लास में, वेक्टर क्या चल रहा है यार ये सब, आई जे ये ज्योमेट्रिकल। अब, अब यही चीज है, यूज करते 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 फिर अपने आप नींद में लिखना स्टार्ट कर दोगे ये सब। तो ये velocity of centre of mass है, और वेलोसिटी किस डायरेक्शन में है, 45 डिग्री पे है, 45 डिग्री। ठीक है,
सर डायरेक्शन तो sir tan alpha equal to B sine theta by A plus B cos theta formula से भी तो निकाल सकते हैं।
निकाल लो, बिल्कुल निकाल सकते हो, निकाल सकते हो।
Yes sir.
हम्म। वो, वो वाला ज्यादा आसान है, वो ज्यादा आसान।
ये वाला।
नो सर, ये वाला ज्यादा।
हाँ वही है, उल्टा रास्ता जाने की आदत है। <laughs> उससे निकाल तो सकते हो, फॉर्मूला है तो क्यों नहीं निकालोगे, लेकिन अपना टाइम बचाना है।
सर आपने दिया था तो यूज करना पड़ेगा।
हाँ तो ये है वीसीएम मान लो। नेक्स्ट है, नेक्स्ट जैसा हमने पुली ब्लॉक सिस्टम यहाँ पे लिया था, ये, ये है 5 केजी का है और 10 केजी का है। इस सिस्टम को रिलीज कर दिया जाएगा यहाँ से। पहले तो इसका एक्सेलरेशन बताओगे यार, ये 10 है। This system is released from rest, find acceleration of centre of mass, find acceleration of centre of mass,
थोड़ा time.
Find acceleration of centre of mass. I cap और जे कैप ऐसे हैं,
Yes sir.
अपवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव लेना है।
एक्सेलरेशन बता पाओगे इसका कितना होगा इस सिस्टम का, दोनों ब्लॉक का एक्सेलरेशन?
सर सिस्टम का तो टेन बाई थ्री आ रहा है।
टेन बाई थ्री, हाँ। के साइड से ये हो जाएगा हंड्रेड है यहाँ से हंड्रेड और यहाँ से
वही होगा
हाँ सर।
फिफ्टी है, तो what is acceleration? Hundred minus fifty is equal to hundred minus fifty divided by fifteen, तो ये fifty by fifteen, ten by three metre per second square, ये is equal to ten by three metre per second square.
फिफ्टीन।
Twenty root two by nine
twenty root two, अच्छा,
बाय नाइन।
तो ये डाउनवर्ड, ये डाउनवर्ड एक्सेलरेट होगा, डाउनवर्ड एक्सेलरेशन मान लेते हैं इसका ए वन है और इसका जो है ए टू है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। तो what is A C M? A C M is equal to M one A one plus M two A two. जो भी है वो उसमें इंडिविजुअल कंपोनेंट के एक्सेलरेशन लिखना है। M one A one divided by M one A one plus M two A two divided by M one plus M two. What is M one? M one किसी को ten
Sir ten root five by three,
Yes sir, ten root two.
Root five,
root five by three.
Ten root five by three, अच्छा ठीक है भाई।
Yes sir, yes sir.
तो ये M one A one, A one क्या है भाई? ए वन, ए वन यहाँ पे किस डायरेक्शन में? डाउनवर्ड डायरेक्शन में। डाउनवर्ड को जो है माइनस जे लेंगे, minus J, minus J plus ये क्या है five, five A two upward direction में है, अपवर्ड डायरेक्शन में हो जाएगा ये कितना? अच्छा ये तो मास ही लिया ना, ये कहाँ लिया यार, ये तो मास इसका टेन के जी और एक्सेलेरेशन है माइनस माइनस, ठीक है अब बता दिए
टेन रूट फाइव करना।
हाँ सर।
ना answer, minus ten by three J cap plus five into ten by three J cap divided by M one plus M two, ये हो जाएगा फिफ्टीन। तो <clears throat> ये तो कितना हो जाएगा, ये hundred by three minus hundred by three, मतलब जो है आ, बता दिया गया कि आई कंपोनेंट और जे कंपोनेंट आएगा, बोला गया सीधे जाना, तो बीच में गड्ढा होगा तो उसी में साइड से निकलोगे नहीं, उसी में गिर जाओगे। ये तो हालत हो रही है। ये जो है minus minus fifty by three into fifteen, तो ये तो हाँ ठीक है, ये थ्री हुआ, ये टेन और थ्री, मतलब ten by nine, ten by nine यहाँ से जे cap minus ten by nine J cap, ठीक है, minus ten by nine J cap is the acceleration of.
हाँ सर, minus
वहाँ से बस रट लिए कि आई कैप है तो एक को आई कैप लिख लिए, जे कैप लिख लिए और रिजल्टेंट बता के एक्यूरेट बता रहे हो ten root five by three. <laughs>
No sir, मतलब ऐसा हुआ, मैं पुली में लिखा ये जे और ये जे है, बस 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 लिखने वक्त मैं आई कैप लिख दिया।
बस बस वही होता है ना, और ज्यादा कुछ थोड़ी होता है।
सर लेकिन पुली में लिखा था जे जे कैप।
हाँ तो पुली तो फिर तब जाना, तब ऐसे दिखाना कि पुली में मैं लिखा हुआ हूँ, देख लो। यही होता है, इसीलिए एक और कौन रूट ट्वेंटी नाइन, सीधा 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 फार्मूला अप्लाई करने में इतना कर दे रहे हो तुम। बस यहाँ पे देख लिए कि आई और जे रट लिए, उसके बाद फिर वही आई और जे लगा रहे हो तुम, रूट भी बता रहे हो, मैग्नीट्यूड भी बता रहे हो, एकदम एक्यूरेट, मतलब एकदम एक्यूरेट मिस्टेक कर रहे हो। ठीक है, तो ये टेन बाई नाइन देख के लिखना है भाई, देख के, ऐसे ही गलती होता है, छोटी छोटी चीजों को इग्नोर नहीं करना है, हवा में ज्यादा नहीं उड़ना है।
सर
हाँ हम्म, बोलो।
सर एक डाउट था सर, बुक में एक जगह पर दिया था कि CENTER OF MASS हमेशा पैराबोलिक पाथ फॉलो करता है।
गलत है वो, वो किसी, किसी केस, किसी स्पेसिफिक केस में होगा ना। यहाँ CENTER OF MASS स्ट्रेट जा रहा है किधर, तुम्हें ऑप्शन या तो ऐसे लिखा होगा या लिखा होगा आएगा कि acceleration of CENTER OF MASS is ten by nine metre per second square and downward, ये केस दिया हुआ होगा। जैसे मान लो एक क्वेश्चन मैं इस पे फ्रेम करूँ कि ये क्वेश्चन दिया हुआ है, उस क्वेश्चन में तुम्हें बताया गया कि what if acceleration of blocks is this, tension in block is this. उसके बाद एक स्टेटमेंट मैं इसमें ये भी लिख दूँगा, acceleration of CENTER OF MASS is ten meet-, ten by nine metre per second square downward, acceleration of CENTER OF MASS is ten by nine metre per second square upward. ऐसे करके चार ऑप्शंस हो जाएँगे, चारों में से जो करेक्ट इनकरेक्ट होगा वो आइडेंटिफाई करना होगा। तो यहाँ तो CENTER OF MASS straight line में जा रहा है, वो किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, हमेशा CENTER OF MASS parabolic path पे जाता है।
था कि बॉल जब अपवर्ड भी थ्रो होता है तब भी पैराबोलिक पाथ होता है।
क्या सर बॉल को जब थ्रो होता है?
अरे ये क्या केवीपीवाई में पढ़ा दिया गया है, पढ़ लिए हो या नहीं
नहीं सर, केवीपीवाई में
नो सर,
खुद?
इलेक्ट्रिसिटी चल रहा है, इलेक्ट्रिसिटी।
अच्छा अच्छा, वहाँ तो शॉर्टकट पढ़ते हो, करंट चल रहा है, ठीक है।
करंट चल रहा है।
ये अभी, अभी पैराबोलिक,
हाँ सर, वो किरचॉफ्स लॉ पढ़ा दिए, व्हीटस्टोन पढ़ा दिए।
पैराबोलिक पाथ अभी वो आएगा, थोड़ा सब्र करो। वो motion of CENTER OF MASS है, वो प्रोजेक्टाइल के केस में सिर्फ, हमेशा नहीं, नॉट ऑलवेज।
हाँ सर।
अभी आएगा, सब्र करो, अभी तो दो ही क्लास हुआ है, तुम एकदम मतलब बेचैन हुए पड़े हो। क्या क्या ये सिर्फ और सिर्फ अभी वेलोसिटी फाइंड करना, पोजीशन फाइंड करना, एक्सेलरेशन फाइंड करना, इतना है बस, इतना। इंडिविजुअल के वेलोसिटीज अगर मुझे पता होगा तो फॉर्मूले में पुट करके, इसमें कोई गलती मत करना जैसे अभी कर रहे हो। वह वेक्टर वाइज है, वेक्टर वाइज हमें लिखना है, वेक्टर वाइज लिखने के बाद फिर फाइनल आंसर बता देना, उसके अकॉर्डिंग अगर स्टेटमेंट है या मैथमेटिकल एक्सप्रेशन ये हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट चलते हैं कि, अ, center of mass of a continuous mass distribution. तो कहोगे ये कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, तो उसके लिए पहले जो है types of mass distribution, types of mass distribution. अब थोड़ा फोकस करो, अटेंशन, मास डिस्ट्रीब्यूशन। जैसा मास डिस्ट्रीब्यूशन है उसी टाइप के हमें 12th में चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन भी मिलेंगे। तो पहला है डिस्क्रीट मास डिस्ट्रीब्यूशन होता है, discrete, discrete mass distribution, distribution इसका मतलब क्या है कि सेंटर ऑफ, जैसे कि अभी हम पढ़ रहे थे कि किसी स्पेस में किसी गिवन पॉइंट पे, अ, मासेस हैं, जैसे क्लासरूम में स्टूडेंट बैठे हुए हैं, क्लासरूम में स्टूडेंट बैठे हुए हैं, हर बेंच पे जैसे सोशल डिस्टेंसिंग टाइप का अगर है वहाँ पे, तो क्या है किसी एक पॉइंट पे मास है, फिर उसके बाद नहीं है, फिर नेक्स्ट पॉइंट पे मास है, फिर नेक्स्ट पॉइंट पे मास है। मतलब पोजीशन में, स्पेस में, प्लेन में, थ्री डायमेंशन में कहीं पे भी जो है पॉइंट पॉइंट मासेस लोकेटेड है, कंटिन्यूअसली नहीं लोकेटेड है। लेकिन जैसे मान लो बॉटल में वा-, वाटर फील्ड है, पानी भरा हुआ है, बकेट में है या बॉटल में है, तो उस बकेट के अंदर जो मास का डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसा है, वो कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन है। कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब mass is present at every position, her position पे। तो ये तो है डिस्क्रीट मास डिस्ट्रीब्यूशन, जैसा कि अभी तक हम ले रहे थे कि भाई ट्रायंगल पे ये मासेस प्लेस्ड हैं, स्क्वायर पे ये मासेस प्लेस्ड हैं, कहीं कहीं पे प्लेस्ड हैं, क्यूब के वर्टेक्स पे मासेस प्लेस्ड हैं, तो उसको बोलेंगे डिस्क्रीट मास डिस्ट्रीब्यूशन। अब इसके बाद कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन आता है। Continuous mass distribution, continuous mass distribution को फर्दर हम अपने लिए कैटेगराइज कर सकते हैं कि, अ, linear mass distribution, surface mass distribution and volume mass distribution. तो <clears throat> ये जो है लीनियर, ऐसे बोल देते हैं कि linear, linear mass distribution, linear mass distribution कौन सा हो जाएगा भाई, ऐसे कुछ जो रॉड हमने लिया था वैसा टाइप का, ये लीनियर मास डिस्ट्रीब्यूशन होगा। When mass is distributed along line, किसी एक लाइन के अलोंग मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, ये लाइन स्ट्रेट हो सकती है, क्या ये लाइन बेंड भी हो सकती है, आर्क भी हो सकता है, इसको मैंने बेंड कर दिया ऐसे, तो ये जो है एंगुलर भी हो सकता है, बस वो लाइन ही है, उसी लाइन के लॉन्ग डिस्ट्रीब्यूटेड है। कोई रिंग है, रिंग है, रिंग भी क्या होगा, वो लीनियर मास डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ऐसे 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 लीनियर। लीनियर के बाद दूसरे टाइप का मास डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है सरफेस। सरफेस मतलब मास जो है किसी सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूटेड है। सरफेस का मतलब क्या हो गया, square plate, plate type, plate type, plate है, square plate, circular disc, semi circular disc, ये हो गया सेमी ट्रायंगुलर प्लेट, सारा प्लेट टाइप का जो भी है हम्म, वो हो गया।
डिस्क।
इसके बाद वॉल्यूम, ऐसा जो है वॉल्यूम। अच्छा ये बताओ, hollow sphere, thin hollow sphere, thin shell, ये सरफेस होगा या वॉल्यूम? शेल कैनवस की बॉल है, मान लो जैसे, जैसे ओनियन में एक लेयर है, ओनियन की लेयर, उसको क्या उसका मास पूरे वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूटेड है? नहीं, थिकनेस टाइप का है, थिन टाइप का है। जैसे हमारी वाटर बॉटल है, कहीं वाटर बॉटल है, उसकी थिकनेस तो बहुत कम है, तो जो भी उसका शेप है उसमें क्या, उसके पूरे एरिया पे मास डिस्ट्रीब्यूटेड है, समझे? तो उसको भी हम क्या लेंगे, उसको लेंगे हम सरफेस मास डिस्ट्रीब्यूशन, उस सरफेस पे मास डिस्ट्रीब्यूटेड है। वॉल्यूम किसको लेंगे? Volume, if mass is distributed throughout volume, हाँ हाँ, volume if mass is distributed throughout volume, volume जो है mass is distributed throughout volume, कैसा होगा भाई?
sir फिर से थोड़ा रिपीट कर दीजिए।
Solid sphere, solid sphere, solid sphere हो जाएगा, पूरे वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूटेड है। Solid cone, solid cone, solid cone क्या है, इसमें भी भाई मास पूरे
सर कोई भी सॉलिड थ्री डी फिगर,
है,
कोई भी सॉलिड थ्री डी फिगर तो वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन।
हाँ हम्म हाँ बिल्कुल बिल्कुल। सॉलिड मतलब कुछ फाइनाइट वॉल्यूम वो है उसके अंदर, वहां पे हर जगह मास है, पूरे वॉल्यूम में मास है, पूरे वॉल्यूम में मास है। क्यूब, सॉलिड क्यूब, ऐसे सॉलिड क्यूब, थ्री डायमेंशनल जो भी होगा वो हो जाएगा सॉलिड, वो हो जाएगा वॉल्यूम मास डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब पूरे वॉल्यूम में। तो इसमें ये बता रहा हूँ थिन शेल में, जैसे थिन शेल है, हॉलो, हॉलो स्फीयर है, उस, उस हॉलो स्फीयर के केस में मास डिस्ट्रीब्यूशन किस टाइप का होगा?
କାହିଁକି? ବାକି।
क्या वॉल्यूम मास डिस्ट्रीब्यूशन लेंगे या सरफेस मास डिस्ट्रीब्यूशन? कि उसमें थिन बोल रहा हूं मैं, बहुत ही थिन है। थिन के केस में क्या है कि मास क्या बोल सकते हैं, पूरा मास उसके सरफेस पे ही है, वॉल्यूम उसका बहुत ही नेग्लिजिबल है compare, as compare to the area, तो उसको हम क्या लेंगे, सरफेस मास डिस्ट्रीब्यूशन, थिन है इसलिए। अगर वही मान लो कि ऐसा टाइप का होता भाई, आ, अरे कौन है भाई ये? स्वयं प्रकाश क्लास में नहीं है क्या ये? Swayam Prakash. Surface surface mass distribution, जैसे यहाँ पे मान लो ऐसे हॉलो स्फीयर में देता, hollow sphere of radius R one and R two, ऐसा अगर देता, ऐसा और ऐसा, तो ये क्या होगा? ये आ, ये किस टाइप का होगा? इसको हम बोल सकते हैं क्या सरफेस मास डिस्ट्रीब्यूशन बोलेंगे? नहीं, यहाँ पे तो जो वॉल्यूम है वो पूरा पूरा वॉल्यूम ऑक्यूपाइड है, तो इसको हम बोलेंगे ये वॉल्यूम मास डिस्ट्रीब्यूशन में आएगा।
No sir.
थिन होगा बहुत, थिकनेस बहुत कम होगी, इनर रेडियस आउटर रेडियस अगर थिन कब फॉर्म होगा? When inner radius is approximately equal to outer radius, ठीक है, is equal to single radius R. जैसे कोई बलून है, बलून है तो बलून की जो, जो भी बलून का जो है उसकी थिकनेस बहुत ही कम है as compare to total volume, तो उसको हम कैसा लेंगे? सरफेस मास डिस्ट्रीब्यूशन, समझे? अब कहोगे इसे लेने से फायदा क्या होगा, अभी बता रहा हूँ ना। पहले तो डिफ्रेंशिएट कर पाओ कि लीनियर, लीनियर कहाँ पे होगा। ये रिंग है, ये रिंग है, ये आर्क है, ये रॉड है, ऐसा है, ठीक है। तो अब इसका जो फॉर्मूला होगा ये सारे केसेस के लिए, इस फॉर्मूले में हमने तो फॉर्मूला डिराइव किया सेंटर ऑफ मास के लिए क्या, M one X one, M two X two, M three X three.
Yes sir.
तो वहां पे जो है इंडिविजुअल मासेस हमने लिया, ये पॉइंट मासेस लिया, पॉइंट मासेस है हमारे, एम वन है, ये एम टू है, ये एम थ्री है, ये सब पॉइंट मासेस है। तो इसमें कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हम इसको एलिमेंट्स में डिवाइड करते हैं। इनको क्या करेंगे, छोटे छोटे एलिमेंट्स में ब्रेक कर देंगे और each element will behave as a point mass, each element will behave as a point mass. जैसे मान लो इसमें ये रॉड है तो इस रॉड को मैं छोटे छोटे ऐसे छोटे छोटे डीएक्स लेंथ के एलिमेंट में ब्रेक कर दूंगा।
सर रिंग वाला और एक बार बता दीजिए।
है क्या?
सर रिंग वाला केस, अगर रिंग का भी तो सर कोई रेडियस होता है ना सर, कितना थिक है रिंग।
हाँ। हम्म हम्म
सर तब वो सर सरफेस में क्यों नहीं, वो समझ में नहीं आया।
रिंग वो भी एक लाइन के लॉन्ग है ना, अब उसमें भी, उसमें भी ऐसा हो जाएगा तो सरफेस हो जाएगा यार। अगर सरफेस कंपैरिजेबल ऐसे, ऐसे टाइप का हो जाएगा तो सरफेस हो जाएगा वो, समझ रहे हो? डिस्क है, एनुलर डिस्क टाइप का अगर है, एनुलर डिस्क टाइप का है तो बहुत ऐसे वो हमारा जजमेंट है, कुछ स्पेसिफिक केस है। ये थिन रिंग, रिंग का मतलब ये रिंग, रिंग थोड़ी बोलेंगे इसको, रिंग ऐसा होता है, ऐसा रिंग कोई पहनता है, ऐसा एनुलर डिस्क टाइप का है, रिंग का मतलब एक सिंगल रेडियस बोलते हैं ना उसकी। अब अब तुम अगर वर्नियर कैलिपर से मेजर करोगे तब तो सब कुछ वॉल्यूम हो जाएगा, ठीक है।
Yes.
Sir.
हाँ
Yes sir.
सर अगर व्हील टाइप का कुछ होगा तो?
है?
ମାମା।
व्हील व्हील टाइप का।
ଝିଅ।
अरे क्या है ये, हम्म, किस टाइप का?
व्हील व्हील टाइप का।
हाँ व्हील, व्हील होगा, व्हील का, व्हील का इनर, इनर आउटर रेडियस होगा तो वहाँ पे वो लेंगे, ठीक है। इस अलग-अलग टाइप के मास डिस्ट्रीब्यूशन है, अलग-अलग टाइप के मास डिस्ट्रीब्यूशन है, ज्यादा इसमें रिसर्च करने की कोई जरूरत नहीं है।
यस सर।
बस ये है कि हमें लाइन के लॉन्ग हो सकता है, सरफेस के लॉन्ग हो सकता है, वॉल्यूम के लॉन्ग हो सकता है, जहाँ पे जिस टाइप का सूटेबल होगा वहाँ पे वो हम लेंगे। तो अब इसमें जो फार्मूला डेराइव्ड है वो फार्मूला किसके लिए है? वो फार्मूला है पॉइंट मासेस के लिए, पॉइंट मासेस के लिए। बट यहाँ पे तो कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन है, तो इसमें फिर हमें क्या करना होगा, छोटे-छोटे एलिमेंट्स में डिवाइड करना होगा, छोटे-छोटे एलिमेंट्स में डिवाइड करना होगा। तो उस एलिमेंट्स के जो मास होंगे, उस एलिमेंट्स के जो मास होंगे वो हमारे पॉइंट मास की तरह से बिहेव करेंगे। तो उस एलिमेंट के मास को डिफाइन करने के लिए हम दो तीन टर्म डिफाइन करते हैं। पहला हम लीनियर के केस में डिफाइन करते हैं lambda. Lambda is called linear mass density, linear mass density, और इसको बोलते हैं mass per unit length, mass per unit length. Surface के केस में हम डिफाइन करते हैं एक term sigma, sigma is equal to mass, surface mass density, surface mass density, density और mass per unit area, mass per unit area. Volume के केस में डिफाइन करते हैं डेंसिटी, जिससे फेमिलियर हो पहले से, वो है तो जनरल डेंसिटी। डेंसिटी क्या होता है? मास पर यूनिट वॉल्यूम, ये हो जाएगा mass per unit volume. Mass per unit volume, इसमें mass per unit area, area पे डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो टोटल मान लो टेन के जी है, फाइव मीटर स्क्वायर पे डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो टेन डिवाइडेड बाई फाइव कर देंगे, तो टू के जी पर मीटर स्क्वायर ये आ जाएगा। उस पे प्लेट टाइप का होगा तो लाइन के लॉन्ग होगा, लाइन के लॉन्ग मान लो टेन के जी का है, फाइव के जी का है, फाइव मीटर का है, तो वो हो जाएगा वन के जी पर मीटर, तो वन के जी पर मीटर। तो अब अगर हम इसमें छोटे-छोटे एलिमेंट लेते हैं, छोटे-छोटे एलिमेंट लेते हैं, तो जब लेंथ वाइज होगा तो हमारा एलिमेंट कुछ dx लेंथ का होगा, लेंथ वाइज होगा तो हम लेंथ के एक छोटा सा लेंथ लेंगे। अगर सरफेस में मास डिस्ट्रीब्यूटेड होगा तो हम क्या लेंगे, छोटा सा एरिया लेंगे, छोटा एरिया। बड़े एरिया में मास डिस्ट्रीब्यूटेड है तो हम छोटा सा एरिया लेंगे, वो एलिमेंट की तरह से एक्ट करेगा। पूरे वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूटेड है तो ये क्या हो जाएगा, छोटा सा वॉल्यूम जिसको हम डीवी से डिनोट करेंगे। अब इससे रिलेटेड एलिमेंट क्या हो जाएगा यार, एलिमेंट ऐसा हो जाएगा, यहाँ एल और ए यूज हो रहा है तो एक्स तो मान लो ऐसे लिख लेता हूँ, डी एल लिख लेता हूँ इसको, छोटा सा लेंथ लेंगे तो उसका जो मास होगा, इसमें जो एलिमेंट होगा D M is equal to lambda D L, lambda D L, mass per unit length into length. यहाँ पे मास पर यूनिट एरिया और सिग्मा है तो वहां सिग्मा इंटू डी ए,
सब ये
यहाँ क्या हो जाएगा D M is equal to rho into D V.
Rho into dv.
अब ऐसा जब पता चल जाएगा हमें कि भाई ठीक है मास अलग-अलग टाइप के डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, तो जहाँ पे एरिया होगा वहां हमें स्मॉल एरिया लेना है, जहाँ पे लेंथ होगी उसमें स्मॉल लेंथ लेनी है, जहाँ पे वॉल्यूम में होगा वहां पे स्मॉल वॉल्यूम लेना है, डीवी डीवी जो है ऐसे एलिमेंट लेना है। तो इसके बाद कंटिन्यूअस के लिए हमारा फॉर्मूला वही रिड्यूस हो जाएगा, जैसे जनरल एक CENTER OF MASS लिखा था summation of M I X I divided by summation of M I. तो ये जो है ये रिप्लेस होगा इंटीग्रेशन से, ये रिप्लेस होगा डीएम से और ये रिप्लेस होगा एक्स से। तो अभी जो X C M for continuous mass distribution होगा that is integral of X D M divided by integral of D M. ये जो अभी हमारा एलिमेंट है, देखो डिस्कनेक्ट होगा, सबको रिकनेक्ट करना है, डिस्कनेक्ट होगा सभी इमीडिएटली रिकनेक्ट कर लोगे। उसके बाद कुछ तुम्हारा एरोस्पेस और क्या-क्या है सब, है ना, साइंटिस्ट हो रहे हो आजकल। तो ये <clears throat> X center of mass is equal to X D M divided by integration of D M. ये फॉर्मूला जो।